कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्ब बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उससे जोड़ दें तो यह करीब करीब 20 लाग करोड रुपिय का है 20 लाग करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिड़ीपी का करीब करीब 10 प्रतिशत है इन सबके जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्ता की कडियों को 20 लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा 20 लाग करोड रुपिय का है पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को 20 लाग को 2020 में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है यह आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्योक ग्रह उद्योक हमारे लगू मंजोले उद्योक हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है यह आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं देश के उस किसान के लिए हैं जो हर सिती हर मौसम में देश वास्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है यह आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए है जो इमानदारी से टेक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारत ये उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्मंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दफ्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जंधमन आधार मोबाइल इंगर